दो गुटों में धार्मिक उन्माद फैलाने के आरोप में अमरावती से निर्दलीय सांसद नवनीत राणा को कल खार पुलिस स्टेशन ने अलग अलग धाराओं के तहत मामला दर्ज करते हुए गिरफ्तार कर लिया। हमारे साथ इस पूरे विषय पर बात करने के लिए सरकारी वकील प्रदीप घरत सर है। सर, आपका स्वागत है एबीपी न्यूज़ में। ये आपसे जानना चाहेंगे कि जिस तरह के कलम लगाए गए हैं उसको आप कैसे देखते हैं और कितनी गंभीर ये मामला दिख रहा है आपको?
मामला तो गंभीर है, इसके लिए इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज किया गया है और जो कलम है उनको तीन साल और उससे आगे पीछे ऐसी सब सज़ा मेंशन की गई है।
आज कोर्ट में पेश किया जाएगा, हॉलीडे कोर्ट है, आप चूंकि सरकारी वकील है, पुलिस का पक्ष रखने जा रहे हैं, तो क्या आप इस मामले में उनकी पुलिस कस्टडी की मांग करेंगे?
अभी जो पुलिस मुझे रिमांड दिखाएगी उसमें उसके उसकी जैसे तय होगा कि मैं अगर पुलिस कस्टडी मांगू या और कुछ जेल कस्टडी या कोर्ट क्या करती है ये देखा जाएगा उसके तहत।
लेकिन सर, आप का अनुभव देखते हुए मुझे ये समझना है कि इस तरह के मामले इसके पहले भी कभी आ चुके हैं क्या, और ऐसे मामलों में क्या बेल मिलना आसानी से बेल मिल जाती है, क्या वो प्रक्रिया होगी?
ऐसे मामले रेयरली आते हैं क्या, क्योंकि यहाँ आके उन्होंने चैलेंज किया है स्टेट मशीनरी को, जो गवर्नमेंट एज पर लॉ ये हो गया है उस, उसको चैलेंज किया है, इसके लिए उनके खिलाफ ये ऑफेंस रजिस्टर किया गया है।
सर, मेरा मेरा आपसे एक सवाल ये है कि अगर उनको कोर्ट जुडिशियल कस्टडी में भेज देता है तो बेल के लिए अगर वो जाते हैं तो क्या आप उसका विरोध करेंगे?
अगर वो बेल के लिए, देखिए, जब यह कस्टडी जो है वो पुलिस कस्टडी या जुडिशल कस्टडी ये देना कोर्ट का काम होगा। उसके बाद अगर उनको जुडिशल कस्टडी मिलते हैं तो बेल के लिए अर्जी करना उनका राइट होगा और हमारा भी राइट होगा कि हम उस पर अपना से दें, तो हम तो स्ट्रांगली अपोज करेंगे।
आपसे मेरा एक सवाल है कि उनके वकील जो है रिजवान मर्चेंट, उन्होंने कल इस बात का जिक्र किया कि क्योंकि वो सांसद है और उनके पति जो है वो विधायक है, ऐसे में स्पीकर से परमिशन उनके अरेस्ट करने के पहले पुलिस को लेनी चाहिए थी, जो नहीं ली, ऐसा क्यों किया गया? और दूसरा, उनको नोटिस देकर भी बुलाया जा सकता था, वो प्रक्रिया को पुलिस ने क्यों नहीं पूरा किया?
देखिए, दो बातें हैं। ये जो आप पहले जो सांसद और विधायक है इसकी जो बात कर रहे हैं उसके लिए उनके भी रूल्स है। उसमें रूल है एक टू ट्वेंटी टू, जिसके तहत अगर किस ये किसी को अरेस्ट किया, दो बातें हैं, उनको प्रिविलेज है, जो संसद में होता है या जो विधानसभा में होता है उसके लिए पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकती, लेकिन बाहर एज एन ऑर्डिनरी सिटीज़न यानी सामान्य नागरिक करके अगर उन्होंने कोई गुनाह किया तो उस गुनाह के लिए वो जैसे आप और हम हैं वैसे वो भी लायबल है। इसके लिए उसका जो, उसके बारे में जो मर्चेंट साहब कह रहे हैं वो बिल्कुल गलत है। प्रोविज़न ऐसी है कि अगर ऐसे ऑफेंस में उन्हें अरेस्ट करना हो जो बाहर पर्सनल ऑफेंस है, उसके लिए अगर उन्हें अरेस्ट करना हो तो जो स्पीकर है दोनों हाउस के, उनको इन्फॉर्म करना पड़ता है कि ऐसा ऐसे हम एक्शन ले रहे हैं, उनको ये ऑफेंस है, ये सेक्शन है, हम उनको अरेस्ट कर रहे हैं।
फिर आपसे आखिरी सवाल ये है कि जो धाराएं लगाई गई है उसको अगर आप थोड़ा सा एलैबोरेट करके बताएं, जैसे 153 ए, उसके अलावा कहीं बॉम्बे पुलिस एक्ट की भी कुछ धाराएं लगाई गई है, उसका क्या आ, मतलब है और किस तरह से आप इसको देखते
हाँ, अभी उन्होंने स्टेट मशीनरी को चैलेंज किया है, इसके लिए 153 ए लगाया है, उसके लिए पनिशमेंट थ्री इयर्स है, लेकिन ऑफेंस क्वाइट सीरियसनेस है। तो अभी हम जो है वो कोशिश करेंगे कि न्यायालय को बताइए कि सीरियसनेस ऑफ ऑफेंस क्या है, क्या हो सकता है, क्यों किया जा रहा है, इसके पीछे कौन है, ये जो सब ग्राउंड्स है वो न्यायालय के सामने हमें रखनी पड़ेगी। उसके बाद देखेंगे न्यायालय क्या निर्णय लेते हैं।
हैं? लेकिन फिलहाल उनकी कस्टडी की मांग को लेकर कोई फैसला नहीं हुआ।
कस्टडी की मांग तो होगी ही, क्योंकि ये जो बात है यही तो इन्वेस्टिगेट करनी है ना, कि बिन बुलाए मेहमान जैसे ये क्यों आए। हाँ। अगर मैं आ, मेरे घर में कोई घुसने की कोशिश करूँगा करेगा और मैं ना बोलूँ मेरे घर में मत आ जाना, फिर भी मुझे कोई ज़बरदस्ती कर, कर सकता है क्या? ना ना मैं आऊँगा, मैं ये करूँगा ही। ये भी एक बात कानूनन है, इसके बारे में भी देखा और सोचा जाएगा।
शुक्रिया बात करने। कुल मिलाकर जब कोर्ट में पेश किया जाएगा उस दौरान ये बात जो है वो सरकारी पक्ष की तरफ से रखी जा सकती है कि किस तरह से सरकारी मशीनरी को चैलेंज करने की कोशिश की गई, और उस वक्त ये फैसला भी लिया जा सकता है कि फिलहाल आगे की इन्वेस्टिगेशन पुलिस को करना है, लिहाजा इन लोगों की रिमांड की दरखास्त जो है वो कोर्ट से की जा सकती है। कैमरा पर्सन गजानन के साथ रौनक कुकड़े, एबीपी न्यूज़, मुंबई।